नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आपके साथ हूं मैं प्रिया सिंह सोमवंशी। बीते 72 घंटे से आदमखोर भेड़िया नहीं दिखा। बहराइच में जब से एनकाउंटर टीम पहुंची है तब से ना लंगड़ा दिखा ना ही बीटा। क्या दोनों भेड़िए कहीं गायब हो गए? क्या अब उन्होंने अपनी लोकेशन चेंज कर ली है? क्या वो इतने चालाक हो गए कि कहीं भी जाकर छिप गए? क्या ये नॉर्मल भेड़िए हैं या वुल्फ डॉग हैं जिसका दावा सोशल मीडिया में जबरदस्त चल रहा है? इस वक्त एनकाउंटर टीम और भेड़िए के बीच लुकाछिपी का खेल हो रहा है। एनकाउंटर टीम इंतजार कर रही है भेड़िए के सामने आने का। और आज की रात सबसे ज्यादा अहम है क्योंकि भेड़िए आमतौर पर अपना शिकार चार दिन बाद करते हैं। भेड़िए को शिकार किए हुए अब चार दिन बीत चुके हैं और इसीलिए कहा यह जा रहा है कि आज की रात बेहद अहम है। हो सकता है कि भेड़िया आज शिकार पर निकले।
लंगड़े को पकड़ पाना इसलिए भी मुश्किल है। क्या ये वुल्फ डॉग है? क्या लंगड़ा भेड़िया का साथी भी क्रॉस ब्रीड है?
कितना खतरा है आप लोगों को?
हाँ, खतरा सरकार यहाँ बहुत बड़ा है। ये जो हमारे यहाँ लंगड़ा भेड़िया है, इसका नाम सरदार रखा गया है। ये जितने इंसानों पर अटैक कर रहा है जितनी तेज़ से, बाकी भेड़िया इतनी तेज़ से नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये जो लंगड़ा भेड़िया है ये बहुत बड़ा डान है, यही इंसान पर हमला करता है।
सारी रात हम लोग जागते हैं, सारी रात पहरा करते हैं, बच्चों को बचाते हैं और जब कहीं वो पता लगता है तो वन विभाग वालों को सूचना भी देते हैं कि भैया हाँ हाँ जाल वाल लेकर के आइए, और वो जब तक आते हैं तब तक यहाँ से निकल जाते हैं।
बहराइच में लंगड़ा भेड़िया, अल्फा, बीटा की जगह एक नया शब्द आया है जिसका नाम है वुल्फ डॉग। वुल्फ डॉग ना पूरी तरह वुल्फ होते हैं ना पूरी तरह डॉग होते हैं। ये डॉग और भेड़िए की क्रॉस ब्रीड होती है, सबसे खतरनाक, सबसे चालाक। अब सवाल है, बहराइच में जिनको भेड़िया कहा जा रहा है, जो लंगड़ा शिकार कर रहा है, जो बीटा मार रहा है, क्या वो वुल्फ डॉग है? क्योंकि अब तक इन्हें पकड़ने के लिए जितना कुछ किया गया उस दौरान भेड़िए पकड़ में आ जाते हैं, लेकिन ये दोनों अब तक पकड़ से बाहर हैं, एक कदम आगे चल रहे हैं। नॉर्मल भेड़िए और वुल्फ डॉग के शिकार करने के तरीके में काफी अंतर होता है। बहराइच में जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है वो भी बता रही है भेड़ियों ने बहुत अलग पैटर्न से हमला किया है।
हालांकि वन विभाग का मानना है बहराइच के भेड़िए मिक्स ब्रीड नहीं है, लेकिन आदमखोर जरूर हैं।
जितने अभी तक पकड़े गए थे उनकी ब्रीड कुछ अलग है, मिक्स ब्रीड है?
नहीं, ऐसी मिक्स ब्रीड की ऐसी कोई पुष्टि नहीं हुई है, न ऐसा कोई दिखा है। और जो पकड़े गए हैं वो मिक्स ब्रीड नहीं है, वो इंडियन ग्रे वोल्फ जो होते हैं वही हैं।
मिक्स ब्रीड नहीं है?
नहीं।
अब तक जो पकड़े गए हैं?
हाँ, मिक्स ब्रीड नहीं है।
और जो दो अभी गायब है जिनकी तलाश चल रही है, उनके बारे में क्या लग रहा है, क्या वो मिक्स ब्रीड हो सकते हैं या आ, क्योंकि उनका बर्ताव जिस तरीके का है उसको लेकर आपको क्या लग रहा है?
नहीं, जो अभी पकड़ने हैं ये सब छः साथ ही रहते हैं, एक ही साथ देखे गए हैं, तो एक ही जैसे हैं।
हम्म। हम्म।
तो जो अभी पकड़ से दूर हैं वो भी वही हैं, इंडियन ग्रे वोल्फ हैं और मिक्स ब्रीड नहीं है, वो ओरिजिनल ओरिजिनल हैं।
हम्म।
लंगड़ा भेड़िया कहाँ रहता था, कहाँ से आया है, भेड़ियों का झुंड कहाँ से निकलकर गांव तक पहुंचा, हमारा कैमरा वहां पहुंचा। ये भेड़िया है या वुल्फ डॉग है, इसका पता भी भेड़ियों की माद से लगेगा।
मांदे यानी कि जहां पर भेड़िए आकर रुकते हैं, आराम करते हैं और जब उन्हें शिकार करना होता है तो वो अपनी मांदों में से निकलते हैं, जिसको कैप्चर करने के लिए वन विभाग ने कैमरे भी लगाए हुए हैं। सबसे पहले हम आपको कैमरे दिखा दें। इस तरीके से वन विभाग ने इस जंगल में कैमरे लगाए हैं, एक दो नहीं बल्कि कई सारे कैमरे जो हैं अलग-अलग लोकेशंस पर लगाए हुए हैं। और इन कैमरों को लगाने का मकसद क्या है, वो मकसद हम आपको दिखा रहे हैं। IndiaTV पहला चैनल है जो आपको ये मांदे जो है वो दिखा रहा है। मैं चाहूंगा इसके अंदर गांव के लोग जो हैं, इस लाठी से आप इसकी गहराई का अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी अंदर तक ये जो मांद है वो भेड़ियों ने बनाई हुई है। जब भेड़िए कहीं पर आ, हमला कर देते हैं, हमला करने के बाद, शिकार करने के बाद वो जंगल में आते हैं और जंगल में आने के बाद ये देखिए, ये दूसरी मांद है। पहली मांद हमने आपको दिखाई, उसके बाद ये दूसरी मांद जो है वो हम आपको दिखा रहे हैं। इनके अंदर भेड़िए पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद यहाँ पर आराम करते हैं। एक बार दोबारा तस्वीरें देखिए, मांद नंबर एक और उसके बाद ये पांच से छह फीट की दूसरी मांद नंबर दो। इस तरीके से वो जमीन के अंदर गड्ढा करके अपनी मांद बनाते हैं। अब हम आपको दिखा रहे हैं तीसरी मांद। ये देखिए, ये पेड़ है, पीपल का पेड़ है, काफी पुराना। और यहाँ पर आगे जाके मेरे सहयोगी अमित ठाकुर आपको दिखाएंगे कि पेड़ की बिल्कुल जड़ों में ये देखिए कितनी गहरी मांद है। भेड़िया आराम से कहीं से हमला करेगा और करने के बाद इस तरीके से आके जो उसने मांदे बनाई हुई हैं पेड़ों की जड़ों में। उसके बाद देखिए ये चौथी मांद है, पेड़ों की अलग-अलग जड़ों में इस तरीके से मांदे बनाई हुई हैं। और गांव के लोग जो है वो बेहद दहशत में हैं क्योंकि अब तक भेड़िया पकड़ में नहीं आ रहा। हर दूसरे दिन खबर आती है कि भेड़िए ने कहीं हमला कर दिया।
भेड़ियों की मात तक जाने के लिए कई किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ा। रास्ते में भेड़िया मिल सकता था, इस बात का भी खतरा था।
दूसरा कैमरा जो है यहाँ पर बांधा हुआ है ताला लगाकर, और ताकि जब भी यहाँ पर भेड़िया आए उसकी तस्वीरें इसके अंदर कैप्चर हो जाएं ताकि उसको ढूंढने में आसानी रहे वन विभाग की। तीसरी तरफ हम आपको एक चीज और दिखाते हैं। यहाँ पर, यहाँ पे गांव के लोगों का कहना है कि जो जानवर है उसके बैठने के निशान जो है यहाँ पर हैं। ये देखेंगे आप तो कुछ खुदाई यहाँ पर हो रखी है, जैसे कि कोई जानवर यहाँ पर आकर बैठा हो। इस लोकेशन पर अक्सर भेड़िया आता जाता हुआ दिखाई देता है, ऐसा लोगों का कहना है। और तीसरा कैमरा आप देखिए सामने पेड़ पर एक और कैमरा इसलिए बांधा हुआ है क्योंकि ये पता लगाए कि अपनी मांदों से निकलने के बाद यहां पर आकर भेड़िया बैठता है। और लोगों का ऐसा कहना है कि इन्हें लगता है कि रात को यहां पर भेड़िया बैठा होगा। छह से सात मांदे जो हैं इस सिकंदरपुर गांव में पाँच सौ मीटर पहले, ये देखिए तीन मांद यहां पर हैं। ये देखिए मांद नंबर एक, तीन हम आपको दिखा चुके हैं, ये चौथी मांद है, इस तरीके से पांचवी और ये छठी, और एक और यहां पर मांद बताई जा रही है। तो भेड़िया आसानी से पहुंचेगा और वो इतनी फुर्ती से आता है, इन मांदों के अंदर घुस जाता है, तो उसको समय रहते पकड़ने की कोशिश करनी चाहिए, ये यहाँ पर गांव के लोगों का कहना है। और वन विभाग की टीम कोशिश कर रही है, लेकिन एक लंगड़ा भेड़िया जिसका नाम सरदार रखा हुआ है लोगों ने कि वो सबसे ज्यादा खतरनाक है।